हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12th Physics Ncert में चैप्टर सेकंड चल रहा है, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता। और आज के इस लेक्चर में आप लोग सीखने वाले बच्चों, संधारित्रों के श्रेणी क्रम संयोजन में तुल्य धारिता कितना निकल कर आता है। वैसे संधारित्र की परिभाषा तो आपने पढ़ ही लिया होगा, नहीं पढ़े हैं तो भाई समांतर प्लेट संधारित्र मैंने पढ़ाया था, उसमें संधारित्र वगैरह बहुत अच्छे तरीके से समझाया था, सिद्धांत भी समझाया था। संधारित्र होता क्या है, एक ऐसी युक्ति है जिसके बिना आकार आयतन में परिवर्तन के उसकी धारिता बढ़ा दें। अब धारिता शब्द भी ये एक थोड़ा अजीब लगता है कि धारिता है क्या, आवेश ग्रहण करने की क्षमता। एक ऐसा युक्ति या एक ऐसा हमने उपकरण तैयार कर दिया जिसमें आवेश ग्रहण करने की क्षमता ज्यादा हो जाती है। अब आपको ये कैपेसिटर या संधारित्र देखना है तो आप अपने घर में जैसे कूलर होगा बच्चों, तो वहां पे एक कंडेंसर लगा रहता है, उसी को बोलते हैं कैपेसिटर। कंडेंसर अपने देहाती भाषा में बोला जाता है, और वही है आपका कंडेंसर, वही है कैपेसिटर, वही है आपका संधारित्र। वो करता क्या है, आवेश ग्रहण करके रखता है। और ज़्यादा मात्रा में जैसे आप 15 वोल्ट का, 25 वोल्ट का, 50 वोल्ट का, इस तरीके से कंडेंसर आता है। वो आवेश को क्या करता है, एकत्रित करता है। आवेश की मात्रा ज़्यादा रहती है, धारिता ज़्यादा है, मतलब आवेश की मात्रा ज़्यादा है। जैसे स्विच ऑन किया तो वो मोटर को घुमाने का काम करता है। जैसे अचानक मोटर को ज़्यादा मात्रा में धारा या आवेश मिल जाए तो तेजी गति से चलने लग जाएगा, फिर उसी क्रम से वो चलता रहता है, भले ही बाद में करंट स्लो चले। तो ये काम करता है कंडेंसर। कंडेंसर ये नहीं करता कि 24 घंटा वो ज्यादा आवेश देता है, नहीं, जब मोटर को ऑन करना होता है, जैसे स्विच ऑन किए ना, तब वो काम करता है। अचानक उसमें धारा के मान को बढ़ाता है, और अचानक जब बढ़ता है बच्चों तो कहीं ना कहीं वो जो है ज्यादा वर्क करने लग जाता है। तो संधारित्र वगैरह तो आपने समझ लिया होगा मैं कहना क्या चाहता हूं। इनको हम कब संधारित्रों को श्रेणी क्रम में या कब समांतर क्रम में जोड़ते हैं, लास्ट में निष्कर्ष आ जाएगा, ठीक है। वैसे मैं शॉर्टकट में बता दूं कि जैसे मान लीजिए कहीं भी धारिता को कम करना हो, जैसे हमारे पास कई सारे संधारित्र हैं, जोड़ना है और धारिता कम लेना है, तो फिर क्या करेंगे, इसको श्रेणी क्रम में जोड़ना है। और जब हमको धारिता बढ़ाना हो, कहीं भी धारिता बढ़ाना हो, कई सारे कंडेंसर हो, तो फिर हम इनको समांतर क्रम में जोड़ देते हैं। तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाएगा धारिता को कम करने के लिए। मान लीजिए एक संधारित्र है, उसकी धारिता बहुत है, तो फिर हमको कई सारे संधारित्रों को समान श्रेणी क्रम में जोड़ देंगे तो धारिता कम हो जाएगी। श्रेणी क्रम कैसे जोड़ा जाता है बच्चों? श्रेणी क्रम में जोड़ने का ये होता है कि हमारा जो संधारित्र है, जैसे पहला संधारित्र है, इसके दूसरे प्लेट को अगले संधारित्र के पहले प्लेट से जोड़ देते हैं। फिर ये हमारा दूसरा है, इसको अगले संधारित्र के पहले प्लेट से जोड़ते हैं। मतलब ये क्रम लगातार चलता रहता है, यानी जिस भी संधारित्र को हम प्रारंभ में लेते हैं उसका दूसरा प्लेट अगले संधारित्र के पहले प्लेट से, फिर जो दूसरा हमने संधारित्र लिया है इसका दूसरा प्लेट फिर अगले संधारित्र के यानी तीसरे संधारित्र के पहले प्लेट से, और ऐसे ही हम चाहे 10 जोड़ सकते हैं, 5 जोड़ सकते हैं, 15, 20, जितना भी जोड़ना चाहे जोड़ सकते हैं। हाँ, पहले प्लेट को, जो पहला संधारित्र इसके पहले प्लेट को हम प्लस क्यू आवेश देते हैं, ठीक है, कौन सा आवेश, प्लस क्यू आवेश देते हैं। और जो हमारा अंतिम संधारित्र होता है उसके दूसरे प्लेट को, जो दूसरा पृष्ठ होता है बच्चों, उसको पृथ्वीकृत कर देते हैं, ताकि जितना भी प्लस क्यू आवेश शेष हो जाए वो क्या हो जाए, पृथ्वी पर चला जाए। प्रेरण की क्रिया आपने पढ़ा ही होगा कि जैसे मान लीजिए पहला संधारित्र है बच्चों, ये पहला संधारित्र, थोड़ा समझिएगा, इसमें जब हम प्लस क्यू आवेश देते हैं तो जो आपका दूसरा प्लेट होता है, पहले संधारित्र का दूसरा प्लेट, ये आपका एक संधारित्र है, ये अलग है, ये अलग है, सबका अलग अलग है ना, ये ना सोच ले कि चार पांच जुड़े हैं, तीन ही जुड़ा है, एक दो तीन। तो जब हम पहले संधारित्र के पहले प्लेट को प्लस क्यू आवेश देते हैं तो प्रेरण की क्रिया होती है। प्रेरण की क्रिया के फलस्वरूप जो हमारा दूसरा प्लेट है इसके पासवर्ती तल पर माइनस क्यू आवेश और दूरवर्ती तल पर यहां पर प्लस क्यू आवेश हो जाता है। लिखा नहीं गया है, ऐसा क्यों नहीं लिखा गया है? क्योंकि इसका संबंध दूसरे संधारित्र के पहले प्लेट से है, तो इसका संपूर्ण आवेश यहां पर चला जाता है, इसलिए हमने यहां पे नहीं लिखा है। और यही फिर प्रक्रिया होती है, जैसे इस दूसरा संधारित्र है, इस पर अपना प्लस क्यू आ गया पहले प्लेट पर, प्रेरण की क्रिया हुई, दूसरे प्लेट के पास वाले तल पर माइनस और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश आ जाता है। अब प्लस क्यू आवेश यहां भी नहीं लिखा है सर, अरे भैया इसका संबंध अगले संधारित्र के पहले प्लेट से है। तो जब ये आपके तीसरे संधारित्र में पहले प्लेट में प्लस क्यू आवेश आया तो फिर से प्रेरण की क्रिया हो गई, तो इसके दूसरे प्लेट पर माइनस क्यू आवेश है ना समीपवर्ती तल पर, और दूरवर्ती तल पर फिर प्लस क्यू आवेश प्रेरित हो गया, और इसका संबंध पृथ्वी से है तो पूरा का पूरा आवेश जो भी आपका प्लस क्यू है वो पृथ्वी पर चला जाता है। यानी यहां पर प्रेरण की क्रिया होती है कि जैसे ही हम संधारित्र के पहले प्लेट को, यह हमारा पहला संधारित्र है, इसके पहले प्लेट को प्लस क्यू आवेश देते हैं तो दूसरे प्लेट पर माइनस क्यू आवेश प्रेरित हो जाता है समीपवर्ती तल पर, दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश प्रेरित होता है। अब बच्चों इसका संबंध दूसरे संधारित्र के पहले प्लेट से है, तो ये जो प्लस क्यू आवेश प्रेरित होगा वो दूसरे संधारित्र के पहले प्लेट पे चला जाएगा। फिर प्रेरण की क्रिया होगी, प्रेरण की क्रिया होगी तो जो दूसरा संधारित्र है इसका पहला जो तल है, भाई दो तल है, समीपवर्ती और दूरवर्ती, तो पास वाले तल पर माइनस क्यू आवेश और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश प्रेरित हो जाता है। लेकिन भाई इसका संबंध फिर से अगले संधारित्र से है, तो इसका जो प्लस क्यू आवेश है वो तीसरे संधारित्र पर चला गया और तीसरे संधारित्र पर जो पहला प्लेट है इस पे प्लस क्यू आ गया। फिर से प्रेरण की क्रिया हुई बच्चों, प्रेरण की क्रिया हुई तो प्रेरण की क्रिया से यही होता है कि समीपवर्ती तल पर माइनस क्यू आवेश और दूरवर्ती तल पर प्लस क्यू आवेश आता है। अब इसका संबंध दूसरे जो हमारा यहाँ पे दूसरा प्लेट है इसके दूरवर्ती तल का संबंध पृथ्वी से है, तो संपूर्ण आवेश पृथ्वी पर चला जाता है। ये इसका माना है। हम यहाँ पर शॉर्टकट में लिखेंगे, माना हमारे पास तीन संधारित्र हैं जिसको हम श्रेणी क्रम में जोड़ रखा है। अब सबकी धारिता अलग अलग होगी, आवेश ग्रहण करने की क्षमता अलग अलग होगी। तो जैसे हमारा ये जो पहला संधारित्र है इसकी धारिता C1 है, इसकी धारिता आपका C2 है, इसकी धारिता C3 है। जब हम बच्चों प्लस क्यू आवेश देते हैं, है ना, तो प्रेरण की क्रिया।
से, ठीक है, प्रत्येक क्रिया, सॉरी, प्रेरण की क्रिया से प्रत्येक संधारित्र के पहले प्लेट पर प्लस क्यू आवेश और दूसरे प्लेट पर माइनस क्यू आवेश उत्पन्न हो जाता है। बहुत ज्यादा लंबा चौड़ा महाभारत नहीं लिखना है, उतना ही लिखना है जितना कि एग्जाम में भाई आपको नंबर मिल जाए। बाकी तो पूरा प्रोसेस बता दिया किस प्रकार से श्रेणी क्रम में जोड़ा गया है। श्रेणी क्रम में जोड़ने का फंडा यही है कि संधारित्र के दूसरी प्लेट को दूसरे संधारित्र के पहली प्लेट से, दूसरे संधारित्र की दूसरी प्लेट को तीसरे संधारित्र के पहले प्लेट से, और फिर यदि हम चौथा भी जोड़ेंगे तो तीसरे संधारित्र के दूसरे प्लेट को चौथे संधारित्र के पहले प्लेट से, और कई सारे इस प्रकार से जोड़ सकते हैं। तो माना में हमको शॉर्टकट में लिखना है कि माना तीन संधारित्र हैं, है ना, जिनकी धारिता क्रमशः C one, C two, C three है, है ना। इसको हमने श्रेणी क्रम में जोड़ रखा है, है ना। जब आप आवेश देते हैं, प्लस क्यू आवेश देते हैं, तो प्रत्येक संधारित्र के पहले प्लेट पर प्लस क्यू और दूसरे प्लेट पर माइनस क्यू आवेश प्रेरित हो जाता है। तो अब आगे बच्चों डायग्राम के बाद आपको लिखना शुरू करना है कि माना तीन संधारित्र हैं जिन्हें हमने श्रेणी क्रम में जोड़ रखा है, जिनकी धारिता C1, C2 और C3 है। जब हम पहले प्लेट को प्लस क्यू आवेश दिए यहाँ पर, तो प्रत्येक संधारित्र के पहले प्लेट पर प्लस क्यू आवेश आया और दूसरे प्लेट पर माइनस क्यू आवेश प्रेरित हो गया। अब बच्चों जैसे ही आवेश आता है तो कहीं ना कहीं विभवांतर होगा, प्लेटों के बीच विभव का अंतर होगा, आवेश को ले जाने में किया गया कार्य विभवांतर होता है, विभव होता है, और दो बिंदुओं के बीच के विभव का अंतर विभवांतर होता है। तो कहीं ना कहीं इन प्लेटों के बीच विभवांतर होगा, क्योंकि हर प्लेट पर आवेश है और आवेश है तो कहीं ना कहीं विभव है, क्योंकि आवेश ले जाया गया है, आवेश ले जाते हैं तो उस पर ले जाने में किया गया कार्य आपका विभव कहलाता है बच्चों। तो ये चीज हमने कहा कि प्लेटों के बीच विभवांतर we one, we to और we three है क्रमशः, मतलब तीनों में ऐसे विभवांतर है। तब बच्चों कहीं ना कहीं यदि हम आपसे कह दें कि परिणामी विभवांतर कितना हो जाएगा, तो परिणामी विभवांतर के लिए आप फार्मूला लगाओगे, तीनों को जोड़ोगे, यही तो होगा। परिणामी विभवांतर V one plus V two plus V three. अब यहां पर ध्यान देना, आवेश सब में समान है क्योंकि एक ही क्रम में अलग अलग रास्ते पे चलते, जैसे नदी में पानी बह रहा, थोड़ा समझिएगा, नदी में पानी बह रहा है तो यदि आप कहीं भी नहाओगे, कहीं भी नहाओगे तो समान पानी रहेगा, सही है कि नहीं। लेकिन उसी नदी के तीन भागों में बांट दिए तो फिर अलग अलग नहाओगे तो हो सकता है अलग अलग पानी मिले। अब ऐसे ही क्रम में आवेश का होता है, यदि आवेश यहां से बढ़ जाता फिर आवेश का मान भिन्न भिन्न हो जाता, लेकिन एक ही क्रम में आवेश चल रहा है तो फिर आवेश के मान में परिवर्तन नहीं होगा, आवेश का मान समान होगा। दूसरी बात, आवेश कब भिन्न भिन्न होता, एक मान लीजिए आपका चालक तार है, उससे तीन चालक तार और जोड़ दिया हमने, क्रम से नहीं, ठीक है, अलग कर दिया, उसको समांतर क्रम में जोड़ा, तो फिर आवेश का मान भिन्न हो जाएगा। ठीक, तो यहां पर आपका परिणामी विभवांतर हो जाएगा V equal V one plus V two plus V three, और इसको हम समीकरण एक दे दिए। इसके जगह यदि आप तीन चार और जुड़े होते तो फिर वी फोर वी फाइव और भी ले सकते थे। अब आपने पढ़ा होगा बच्चों, यहां पर मैं शॉर्टकट में थोड़ा सा आपको समझा दूं कि चूंकि ये आपने पढ़ा होगा कि चूंकि C बराबर होता है Q अपान V, होता है कि नहीं, इसलिए बच्चों यदि मैं आपसे V बराबर कहूं तो V बराबर हो जाएगा Q अपान C, यही तो होगा, होगा कि नहीं होगा? V बराबर Q अपान C, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, ये चीज नोट कर लेना। यहां पर मैं लिखता हूं किंतु, किंतु किंतु यदि मैं V1 का मान निकालना चाहता हूं तो कितना होगा, Q बटा C, तो Q बटा C one, one, one के लिए वन हो जाएगा, ठीक है। आवेश सब में समान है तो आवेश में बदलाव नहीं होगा। मैं आपसे कह दूं V2 बराबर, तो आप कहोगे Q अपान C2 हो जाएगा। और बच्चों यदि मैं आपसे कह दूं V3 बराबर, तो Q अपान C3 हो जाएगा। सबकी धारिता अलग अलग है, सबका विभवांतर अलग अलग है, लेकिन आवेश समान है तो ज्यादा इधर उधर चेंज करने की जरूरत नहीं है। अब मैं समीकरण एक से, समीकरण एक से वैल्यू पुट करूंगा तो समीकरण एक से, समीकरण एक से कितना हो जाएगा, V इक्वल, V इक्वल कितना हो जाएगा, V1 के जगह आप रखोगे Q upon C one plus Q upon C two plus Q upon C three. Q सब में समान है इसलिए बच्चों आपको Q में कोई परिवर्तन नहीं करना है। अब V बराबर रहने दीजिए, Q आप बाहर ले लीजिए तो कितना बचेगा, one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. ये हो गया आपका V का मान। अब आपने सब कुछ पढ़ ही लिया है तो ये वन के लिए, टू के लिए, थ्री के लिए मैं आपसे कह दूं कि किंतु, ठीक है भाई, किंतु लिखते नहीं बन रहा, बताओ टीचर से, किंतु यदि संयोजन में, संयोजन में परिणामी विभवांतर, परिणामी विभवांतर, विभवांतर भी हो तो, मतलब टोटल भी हो, टोटल भी हो तो भी बराबर कितना हो जाएगा, इसको आप समीकरण दो दे दीजिए, तो टोटल भी हो तो, तो भी बराबर होगा कितना होगा बच्चों, Q अपान C, यानी कुल आवेश आपका Q हो जाएगा, कुल आवेश आपका Q हो जाएगा और टोटल धारिता C हो जाएगा, है ना। यदि संयोजन का परिणामी विभवांतर भी व व धारिता C हो, आप यहां पर वह करके भी लिख लो, वह धारिता C, वह धारिता C, ठीक है, यहां पर लिख लेना थोड़ा सा, परिणामी विभवांतर भी व धारिता C हो तो, परिणामी विभवांतर V और धारिता C हो तो, तो समीकरण दो से आगे लिखना आप लोग, समीकरण दो से, समीकरण दो में कितना बच्चों देखिएगा, V के जगह आपको रखना है Q अपान C और यहाँ पे आप Q one upon C one plus one upon C two plus one upon C three, और Q से Q काट दो बच्चों, आपका आंसर आ जाएगा। तो आएगा आपको one upon C equal one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. मतलब यहां पे एक निष्कर्ष निकला कि श्रेणी क्रम संयोजन में तुल्य धारिता का व्युत्क्रम अन्य संधारित्रों के धारिताओं के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होता है। देखिए ना, वन अपान सी का मतलब होता है व्युत्क्रम, हमने क्या जोड़ा था, श्रेणी क्रम में जोड़ा था, तो श्रेणी क्रम संयोजन में तुल्य धारिता, ये तुल्य धारिता है, टोटल धारिता है, तुल्य धारिता का व्युत्क्रम अन्य संधारित्रों के धारिताओं के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होता है। ठीक है, तो यहां पर आपको अतः करके लिख देना है। अब मान लीजिए यहां पर लिख लेंगे ना, इस प्रकार से संधारित्रों के श्रेणीक्रम संयोजन में तुल्य धारिता का व्युत्क्रम प्रत्येक संधारित्र की धारिता के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होता है। तो चलो मैंने लिख ही दिया ताकि ऐसा ना सोचो कि सर जब आलसी हैं तो हम तो आलसी वैसे होंगे। कि इस प्रकार श्रेणीक्रम संयोजन में तुल्य धारिता का व्युत्क्रम, मतलब संधारित्रों का श्रेणीक्रम संयोजन ना, यहाँ संधारित्र चल रहा है, कुछ और मत समझ लेना। संधारित्रों का श्रेणीक्रम संयोजन में तुल्य धारिता का व्युत्क्रम प्रत्येक संधारित्रों की धारिता के व्युत्क्रम के योगफल के बराबर होता है। अब बच्चों जैसे मैं मान के चलूं कि श्रेणीक्रम संयोजन में कितने हैं, एन संधारित्र जुड़े हुए हैं, एन संधारित्र जुड़े हुए हैं, कई सारे संधारित्र जुड़े हुए हैं। तो यदि मैं मान के चलूं कि माना, माना संयोजन में, संयोजन में, संयोजन में संधारित्रों की संख्या, संधारित्रों की संख्या की संख्या एन है, मतलब कई सारे संधारित्र हैं। जब कई सारे संधारित्र हैं तो मैं आपसे कह दूंगा कि सीरीज है, श्रेणी क्रम है, तो सीरीज में तो तुल्य सीरीज यहां पर करेंगे तो one upon C one, one upon C two, one upon C three और कहां तक चलेगा वन अपान, ठीक है। वैसे मैं यहां पर सी एन कहता या इसको लिख सकता था एन बार। अब एक को दस बार जोड़ता तो दस आता, एक को बीस बार जोड़ता तो बीस आता, एक को तीस बार जोड़ता तो तीस आता, लेकिन एन बार जोड़ूंगा तो एन ही आएगा। यहाँ पे एस करो ना, सीरीज कॉम्बिनेशन है। एक को एन बार जोड़ूंगा तो एन ही आएगा और नीचे आपका सी आएगा टोटल। भाई मान लीजिए सब में समान हो जाता, सी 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 सी, सब में धारिता समान हो, प्रत्येक की धारिता सी होती, ठीक है, प्रत्येक की धारिता मतलब सी वन बराबर सी टू बराबर सी थ्री बराबर सी एन, मतलब सब में समान होता तो ये आपका आंसर आ जाता है। ये कई बार इसका फार्मूला का प्रयोग किया जाता है, इसलिए जरूरी था जानना, कभी-कभी ऑब्जेक्टिव में भी पूछ देता है। बाकी आपका थ्योरम आएगा तो यहाँ तक करना है, एग्जाम में पूरे नंबर मिल जाएंगे। तो बच्चों आज का ये वीडियो थोड़ा सा है ना इंटरेस्टेड था और उम्मीद करता हूँ बहुत ज़्यादा लॉन्ग खींचने की कोशिश नहीं करता मैं, है ना, शॉर्टकट में समझाने की कोशिश करता हूँ। और यदि इसको नोट्स लेना बच्चों, मतलब पूरा का पूरा फिजिक्स चाहिए आपको नोट्स हमारे Shiv Coaching Classes का, तो मात्र सौ रुपये लगते हैं। हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं। कंटेक्ट नंबर मेरा nine six eight five two nine nine one four nine, जिसका पास नहीं है वो नोट्स ले लें हमसे। छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, ये मेरा पर्सनल नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, कांटेक्ट करें, नोट्स ले लें। एक छोटा सा अमाउंट लगता है लेकिन हैंड रिटन नोट्स दिए जाते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। वीडियो पसंद है तो लाइक करके शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।